स्टूडेंट, आज के इस video में हम class 12 भूगोल यानी Geography के जितने भी स्टूडेंट हैं और इस बार 5 मार्च 2024 के बोर्ड एग्जाम में Geography का पेपर देने वाले हैं, तो हम उनके लिए लेकर आए हैं सभी महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर जो आपके इस बार 5 मार्च के बोर्ड एग्जाम में पूछे जाएंगे। और ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और हर साल पूछे जाते हैं, तो तैयार कर लीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले हम बहुविकल्पीय से शुरुआत करेंगे। जैसा कि आपको पता है 8 आपके बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे जाते हैं, तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए देखते हैं। यहाँ पर देखिए सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और सबसे फर्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से किसको भूगोल के जनक के रूप में जाना जाता है। यहाँ पर आपके ऑप्शंस के थ्रू बताना है, बाहरी आपको नहीं बताना है। ये मैं पहले आपको बता दूं, काफ़ी स्टूडेंट कहते हैं कि सर आप गलत बता रहे हो, यहाँ पर हिकेटियस भी होना चाहिए, तो हिकेटियस होता तो यहाँ पर मैं वो लगाता, लेकिन यहाँ पर क्या पूछा गया है, भूगोल के जनक के रूप में जाने जाते हैं, तो वो आपके इरेटोस्थनीज जी हो जाएंगे। यानी पहले का आपका डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, जो कि पहले का आपका क्वेश्चन का डी हो जाएगा, इरेटोस्थनीज और हिकेटियस बोर्ड एग्जाम में पूछे जाएंगे तो याद रखिएगा। उसके बाद में देखिए दूसरा क्वेश्चन, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है Geography के पेपर की दृष्टि से देखा जाए। दूसरा क्वेश्चन है यहाँ पर सांस्कृतिक, यहाँ पर देखिए सांस्कृतिक भूगोल के अंतर्गत निम्न में से किसका अध्ययन किया जाता है। ये भी क्वेश्चन हमने काफ़ी बार आप लोगों को बता चुके हैं, नहीं देखा होगा video तो आपको नहीं पता होगा, लेकिन आज जान लो। दूसरे का जो राइट आंसर हो जाएगा वो रीति रिवाज एवं भाषा हो जाएगा, जो कि ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो क्वेश्चन पूछा गया यहाँ पर आप आराम से यानी ध्यान से देखेंगे क्वेश्चन को कि सांस्कृतिक भूगोल के अंतर्गत पूछा गया है, तो वो संस्कृत से रिलेटेड जो रीति रिवाज भाषा हो जाएगा, जो कि इसमें अध्ययन किया जाता है वो इसी का किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर तीसरा नंबर देखिए, प्रत्यक्ष अनुभव पर आधारित विचारधारा क्या है। कल्याण परक विचारधारा, आमूलवादी विचारधारा, व्यवहारवादी विचारधारा। तो यहाँ पर तीसरे का सी ही राइट आंसर हो जाएगा, व्यवहारवादी विचारधारा हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर। और जो भी स्टूडेंट अपना टेस्ट देना चाहते हैं, यानी Geography में उन्होंने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को तैयार कर लिया है, तो ईमानदारी से अपना टेस्ट दे सकते हैं। और कमेंट में आंसर बताइएगा, किस तरह से बताइएगा, हमने काफ़ी वीडियोज में बता चुका हूँ, आप लोग उसी के थ्रू बताइएगा आंसर, लेकिन ईमानदारी से। उसके बाद में देखिए 4 नंबर क्वेश्चन क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन विश्व का सबसे बड़ा मानव जमघट है। यहाँ पे देखिए जमघट हो जाएगा, जमघट नहीं जमघट है, क्या है? तो इनमें से जो आपका दक्षिणी पश्चिमी एशिया हो जाएगा, पश्चिमी यूरोप, उत्तरी पूर्वी उत्तरी अमेरिका, यानी दक्षिणी पूर्वी एशिया। तो चौथे का डी हो जाएगा राइट आंसर, जो कि दक्षिणी पूर्वी एशिया हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर 4 नंबर का यहाँ पर देख सकते हैं। और आपके Geography का जो क्वेश्चन बैंक और बुक है उसी से लिए गए आपके क्वेश्चन से है, आप जाकर अपने बुक और क्वेश्चन बैंक में मिलाएंगे तो इसका आंसर आपको ईजिली मिल जाएगा, ज़्यादा आपको मेहनत करने की आवश्यकता वहाँ पर नहीं रहेगी।
पाँच नंबर क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, निम्नलिखित में से किसे मानव विकास के सबसे पुराने उपगमों में माना जाता है? ये पेपर में आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे शायद। पाँच नंबर जो क्वेश्चन है अब पूछे जा सकते हैं, इंपॉर्टेंट लग रहा है। तो इनमें से जो आय उपागम हो जाएगा ये सबसे पुराने उपगम जो उपागमों में माना जाता है, यानी पांचवें का ए बिल्कुल राइट आंसर है, जो कि आय उपागम सबसे पुराने उपागमों में माना जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए छह नंबर यहाँ पर देखिए, अति ऊंच सूचकांक मूल्य वाले देश देशों का नाम स्कोर क्या है? जो नाम स्कोर है यहाँ पर क्या पूछा गया है, अति उच्च सूचकांक, तो इनके मूल्य वाले देशों स्कोर बताना है हमें, कितना हो जाएगा, वो आपका डी हो जाएगा। देखिए जीरो पॉइंट एट सौ से अधिक यानी आठ सौ से अधिक, जीरो पॉइंट आठ सौ से अधिक हो जाएगा जो अति ऊंचे सूचकांक मूल्य वाले देशों से हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए सात नंबर क्या पूछा गया है, ये देखिए सात नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से किस क्षेत्र में भोजन संग्रह जैसी प्राथमिक क्रियाएं मानव द्वारा की जाती हैं? यहाँ पर आराम से पहले प्रश्न को पढ़ लीजिए, फिर मैं आपको ऑप्शंस दिखाता हूँ। तो जो सात नंबर है यहाँ पर अमेजन बेसिन हो जाएंगे, जो कि प्राथमिक क्रियाएं मानव द्वारा की जाती हैं, अमेजन बेसिन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। यानी जो आपका सात नंबर क्वेश्चन है इनमें से ए राइट आंसर हो जाएगा। और किसी का भी विकल्प आपको गलत लगे तो कमेंट में पूछ लीजिएगा, लेकिन संतुष्ट होकर आप पहले रिसर्च कर लीजिएगा। फिर उसके बाद में देखिए आठ नंबर क्वेश्चन यहाँ पर, कौन सी कृषि स्थानीय लोगों की आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु की जाती है? मिश्रित कृषि, निर्वाह कृषि, रोपण कृषि या सामूहिक कृषि। तो जो आठ नंबर क्वेश्चन है इनमें से आपका वी विकल्प बिल्कुल सही हो जाएगा, निर्वाह कृषि हो जाएगा, जो कि क्या है, स्थानीय जो लोग हैं उनकी आवश्यकताओं के लिए ये कृषि की जाती है। तो आठ नंबर का भी विकल्प बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर नौ नंबर, देखिए नौ नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित देशों में कौन विश्व का सर्वाधिक गेहूं उत्पादक देश है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और काफी का है, मैं लगभग मैं बता दूं आपको फिफ्टी परसेंट लोगों को इसका आंसर नहीं पता होगा। काफ़ी बार हमने आप लोगों को बताया हूँ, इसका आंसर आप लोगों को नहीं पता होगा, लेकिन आज जान लो स्टूडेंट, इनमें से जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो आपका चीन हो जाएगा, यानी सी राइट आंसर हो जाएगा, जो कि नौ का सी करेक्ट आंसर है। चीन में ही क्या है, सर्वाधिक है जो गेहूं उत्पादक देश है वो चीन है। उसके बाद भी देखिए दस नंबर क्वेश्चन, देखिए निम्नलिखित में से कौन सी बगानी फसल है? जूट, गेहूं, रबड़। बगानी फसल की बात हो रही तो वो रबड़ हो जाएगा आपका, जो कि सी राइट आंसर हो जाएगा। दस का सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। कोई भी क्वेश्चन का आंसर आपको गलत लगे तो बताइएगा, हालांकि दस नंबर क्वेश्चन का आंसर सही है या गलत है कमेंट में बताइएगा। देखिए बुक और क्वेश्चन बैंक में काफ़ी क्वेश्चंस का ऑप्शन जो गलत होते हैं।
उसके बाद में देखिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन, विश्व में चाय का सर्वाधिक उत्पादक कौन करता है? तो जो चाय का उत्पादन वही करता है चीन ही। यहाँ पर चीन हो जाएगा राइट आंसर, गेहूं और चीन जो चाय का सर्वाधिक उत्पादक यही करता है चीन ही। तो ग्यारह का आपका सी राइट आंसर हो जाएगा। बारह नंबर क्वेश्चन देखिए, सवाना, यहाँ पर देखिए सवाना घास के मैदान पाए जाते हैं, कहाँ पर पाए जाते हैं? सूडान में, अमेजन बेसिन में, मध्य एशिया में या टेगा क्षेत्र में। तो ये कुछ दक्षिण जो एशियाई देश है उसमें सूडान में पाया जाता है। तो बारह का आपका ए करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर तेरह नंबर, तेरह नंबर जो क्वेश्चन है काफ़ी पेचीदा क्वेश्चन है, इसका ऑप्शन हमने गूगल पर सर्च किया तो वहाँ पर अलग दिखा रहा था। देखिए क्या है कि निम्नलिखित में कौन सा देश कपास के उत्पादन में अग्रणी है? तो यहाँ पर चीन, बुक के हिसाब से दिखा रहा है चीन स्टूडेंट, और गूगल पर सर्च किया तो वहाँ पर भारत दिखा रहा था। तो आपके हिसाब से तेरह नंबर का क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा दोनों में से, कमेंट में जरूर बताइएगा। अगला क्वेश्चन देखिए चौदह नंबर, देखिए निम्नलिखित में कौन सा उद्योग छोटे पैमाने पर आधारित है? मिट्टी के बर्तन, फर्नीचर, बर्तन या जूता निर्माण। यहाँ पर क्या है, छोटे पैमाने पर क्या है आधारित है, तो आपका चौदह का डी हो जाएगा, जूता उद्योग हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट आंसर। यहाँ पर देख सकते हैं तेरह नंबर, चौदह नंबर क्वेश्चन का आंसर। पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा एक वनों पर आधारित उद्योग है? सीमेंट उद्योग, वस्त्र उद्योग, उर्वरक उद्योग या कागज उद्योग। तो यहाँ पर बात क्या हो रही है स्टूडेंट, ये देखिए वनों पर यानी लकड़ी वकड़ी वाला सीन यहाँ पर आ जाता है, तो ये आपका कागज उद्योग हो जाएगा। बाकी का सीमेंट तो भैया सीमेंट ही है, वस्त्र उद्योग तो वस्त्र ही है, उर्वरक उद्योग भी अलग होता है। यहाँ पर कागज यानी जो वहाँ पेपर वगैरह होता है तैयार, ये कागज जो वनों की कटाई यानी लकड़ियों से होता है। सबसे ज़्यादा जो वेस्ट होता है वो लकड़ियाँ यानी कटाई के मामलों में यानी पेपर बनाने के मामलों में लकड़ियाँ ही सबसे ज़्यादा होती हैं। तो पंद्रह का डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। और आप लोग तो होशियार स्टूडेंट हो, आपको समझ में आना ही चाहिए कि कौन सा क्वेश्चन का विकल्प हो जाएगा। देखिए दो क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में मैंने नोटिस किया है कि दो क्वेश्चन तो आपके दिमागी क्वेश्चन ही होते हैं बोर्ड एग्जाम में, थोड़ा आप दिमाग लगाएंगे उसका ऑप्शन आपको ऑटोमेटिक मिल जाएगा। शिक्षा शास्त्र की भी बात करूँ, जो शिक्षा शास्त्र आपका सब्जेक्ट है उसमें भी यही सीन है, उसमें थोड़ा आप दिमाग लगाएंगे। जैसे वहाँ पर एक क्वेश्चन पूछा गया था शिक्षा शास्त्र में, थोड़ा मैं आपको बता दूं, वहाँ पर पूछा गया था कि जन्मजात प्रेरक नहीं है, तो जन्मजात प्रेरक वहाँ पर क्या है, जुआ खेलना नहीं था, क्योंकि वो जुआ खेलना जो है आप धीरे धीरे बड़े पड़ते हैं और जिसके संगत में आते हैं तब वहाँ पर आप क्या है वो खेलना स्टार्ट कर देते हैं। बाकी का पूछा गया था जन्मजात प्रेरक है तो भूख, उसके बाद में और चार ऑप्शन दे तो जन्मजात प्रेरक भूख ही माना जाएगा, नहीं है तो वो आपका जुआ खेलना। तो यहाँ पर सोलह नंबर क्वेश्चन देखिए क्या है, ये देखिए निम्नलिखित में कौन सा कृषि आधारित उद्योग है? यहाँ पर अब कृषि से आधारित उद्योग आ गया है तो 16 का भी हो जाएगा चीनी उद्योग। जैसे कि आपको पता होगा गन्ना ब्राजील में सबसे ज़्यादा गन्ना उत्पादक देश है, यानी सर्वाधिक गन्ना उत्पादक देश ब्राजील है। क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में पूछा जाएगा तो याद रखिएगा। लेकिन यहाँ पर कृषि से आधारित पूछा गया तो चीनी आपको पता होगा ग्रामीण में और उत्तर प्रदेश सबसे ज़्यादा मामला है, यानी मामले में देखा जाए चीनी उत्पादक राज्य उत्तर प्रदेश है। 17 नंबर क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या पूछा गया है, लोक वितरण योजना का संचालन निम्नलिखित में कहाँ किया जाता है? तो नगरों में किया जाता था, यानी 17 का आपका सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, देख सकते हैं। 18 नंबर क्वेश्चन देखिए, परिवहन व्यवस्था के विकसित होने से स्थानों की एक जाल के रूप में रचना कहलाता है। क्या कहलाता है वो रचना? वो आपका कहलाता है परिवहन जाल तंत्र, यानी आपका 18 का सी राइट आंसर हो जाएगा। 19 नंबर क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या पूछा गया है, ये देखिए, जब आउटसोर्सिंग में कार्य को समुद्र पार स्थानांतरित, यहाँ पर देखिए स्थानांतरित कर दिया जाता है तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे जो कहा जाता है स्टूडेंट वो अपतन, यहाँ पे देखिए अपतटन हो जाएगा राइट आंसर। 19 का ए करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए 20 नंबर यहाँ पर देखिए, प्रथम सार्वजनिक रेल मार्ग का निर्माण किस देश में प्रारंभ किया गया? तो वो देश कौन सा हो जाएगा ये आप लोगों को बताना है। तो इनमें से जो आपका बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, इंग्लैंड हो जाएगा करेक्ट आंसर, जो कि 20 नंबर का आपका बी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर 21 नंबर, टेस्ट वाले स्टूडेंट जरूर अपना अटेंडेंस दीजिएगा आप लोग, यानी सही आंसर बताइएगा। 21 नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन एक दक्षिणी प्रशांत समुद्री मार्ग का क्या है प्रमुख पतन है? तो 21 का डी हो जाएगा यहाँ पर, जो कि होनोलुलु हो जाएगा राइट आंसर। 21 का आपका डी राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर देखिए होनोलुलु। 22 नंबर क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या पूछा गया है, ये देखिए, निम्नलिखित में कौन सी नहर अटलांटिक एवं प्रशांत महासागर को जोड़ती है? कौन सी वो नहर है जो क्या है अटलांटिक एवं प्रशांत महासागर को जोड़ती है? तो 22 का डी हो जाएगा पनामा नहर, यानी पनामा नहर हो जाएगा जो कि इसको जोड़ती है। 23 नंबर क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, ये देखिए, एप्पल का सफल प्रक्षेपण सर्वप्रथम किस वर्ष किया गया था? तो ये हो जाएगा आपका 19 जून, 19 जून 1981 हो जाएगा राइट आंसर, जो कि 23 का भी हो जाएगा 19 जून 1981। 24 नंबर क्वेश्चन देखिए, ये देखिए, रेशम मार्ग चीन को यूरोप के साथ किसी व्यापारिक शहर से जोड़ा था, था वो कौन सा हो जाएगा व्यापारिक शहर? तो वो रोम हो जाएगा, यानी 24 का आपका भी रोम राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए जो कि आखिरी क्वेश्चन है इस वीडियो का, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की मैं बात करूं तो 25 नंबर क्वेश्चन देखिए, किसी देश के निर्यात तथा आयात के अंतर को क्या कहा जाता है? आयात तथा निर्यात के अंतर को जो कहा जाता है स्टूडेंट, वो व्यापार संतुलन कहा जाता है। यानी 25 का सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा आप लोगों का। तो यहाँ पर हमने 25 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को बता दिया है। अब चलिए देखते हैं अति लघु उत्तरीय प्रश्न, जो कि 2 नंबर का एक पूछा जाता है आपकी Geography में। यहाँ पर देखिए अति लघु उत्तरीय प्रश्न है। सबसे पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, देखिए नौसेना पतन क्या है, नौसेना पतन का एक उदाहरण दीजिए। सबसे पहला क्या हमें इसके बारे में बताना है कि ये क्या होता है, उसके बारे में उसका उदाहरण भी देना है। तो देखिए उत्तर के साथ में हम बात करेंगे। देखिए ऐसे पतन सामरिक, यहाँ पर देखिए सामरिक महत्व वाले होते हैं जहाँ युद्धक जहाजों को खड़ा करने तथा उनकी मरम्मत के लिए कार्यशालाओं की व्यवस्था होती है। उनकी मरम्मत के लिए कार्यशालाओं की व्यवस्था होती है। भारत का कोच्चि पतन नौसेना पतन है। नौसेना का पतन कोच्चि पतन जो कि केरल में आप लोगों को पता होगा। और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछा गया क्वेश्चन, तो इसका आंसर आप लोग अच्छे से लगाइएगा, जो कि राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं इसका एक उदाहरण बताना था तो वो कोच्चि पतन हो जाएगा। और ये मैप में भी भरने के लिए आता है आपकी Geography में। मैप कैसे भरा जाता है विश्व का और भारत का, हमने दोनों बताया हुआ वीडियो भी लेटेस्ट वीडियो हमने अपलोड किया है, जाकर देख लीजिएगा आप लोग। उसके बाद में देखिए दूसरा क्वेश्चन, देखिए सड़क परिवहन के दो लाभ बताइए। वायु परिवहन, जल परिवहन, सड़क परिवहन। एक थल परिवहन होता था लेकिन सड़क परिवहन मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया है। देखिए सड़क परिवहन के दो लाभ निम्नलिखित हैं। सबसे पहला देखिए व्यापार का विकास। सड़कों का विकास व्यापार को गति प्रदान करता है, जिससे सरकार की आय में वृद्धि होती है। उसके बाद में देखिए दूसरा, कृषि क्षेत्र में लाभ। देखिए कृषि क्षेत्र में किस तरह से लाभ होते हैं कि सड़कों का कृषि के क्षेत्र में महत्वपूर्ण स्थान। सड़कों के माध्यम से क्या है, किसान अपनी उपज दूर दूर मंडियों में ले जाकर बेचता है। यानी उपज एक प्रकार से सब्जियां वगैरह कुछ भी होता है वो दूर दूर लेकर जाकर बेच सकता है, जिससे उसे अपनी फसलों के उचित मूल्य प्राप्त हो सकते हैं। सब्जी मंडी आप लोगों को जानते होंगे, सब्जी मंडी यहाँ पर सब्जियाँ बिकती हैं, तो वहाँ पर भी जो किसान लोग आते हैं अपनी सब्जियों को बेचने के लिए, ताकि जो नगर के लोग हैं, जो सिटी के लोग हैं, जो गांव के लोग हैं, वो जाकर सब्जियाँ ले सकें। तो इससे भी दो लाभ हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं किस तरह से लाभ है। इनके दो लाभ बताने थे, दो नंबर आपको मिल जाएंगे। तीसरा क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर लिख लीजिए, लिखना चाहे तो आप लोग, इतना टाइम तो है नहीं आपके पास लिखने के लिए, नोट कर लीजिए, ऐसे मतलब आप दिमाग में फिट कर लीजिए। जापान के दो बंदरगाहों का नाम लिखिए। जापान के हमें दो बंदरगाहों का नाम लिखना है, तो देखिए जापान के दो प्रमुख बंदरगाह हैं, टोक्यो एवं ओसाना, ओसाका। जापान की राजधानी टोक्यो औद्योगिक नगर होने के कारण इन दोनों बंदरगाहों का विशेष महत्व है। जापान की राजधानी क्या है? टोक्यो, आप लोगों को पता होगा। और इसके जो दो बंदरगाह है, एक टोक्यो एवं ओसाका, ये जापान की राजधानी में है। किसमें? राजधानी में है, क्योंकि जापान के दो बंदरगाहों का नाम बताना था, हमने बता दिया है। तीसरे क्वेश्चन भी हमारा हो गया। उसके बाद में देखिए चौथा क्वेश्चन, ये देखिए पंचम क्रियाकलाप के कितने वर्ग हैं ये बताइए। पंचम क्रियाकलाप के बारे में आपको पता होगा क्या होता है, इसमें कितने वर्ग हैं ये हमें बताना है। तो देखिए पंचम क्रियाकलाप चार वर्ग हैं। विशेषज्ञ देखिए निर्णय, यहाँ पर देखिए निर्णयकर्ता, परामर्शदाता तथा नीति निर्धारक, अर्थात इस क्रियाकलाप में निर्णय लेने वाली तथा नीतियों बनाने वाला सम्मिलित होते हैं। इसी को हम पंचम क्रियाकलाप कहते हैं। देख सकते हैं कितने वर्ग के हैं, आराम से वीडियो रोककर सारी चीज़ों को समझ सकते हैं। पांचवा क्वेश्चन देखिए, देखिए तृतीयक क्षेत्र का सबसे बड़ा उद्योग कौन सा है ये आपको बताना है। आंसर में देखिए रोजगार क्षमता और राजस्व की दृष्टि से तृतीयक क्षेत्र का सबसे बड़ा उद्योग पर्यटन है। यह व्यापक रूप से लोगों को रोजगार उपलब्ध करवाता है। तृतीयक क्षेत्र का सबसे बड़ा उद्योग पूछा गया है तो वो कौन सा हो जाएगा? वो आपका उद्योग पर्यटन हो जाएगा। पर्यटन आप लोग जानते होंगे पर्यटन क्या होता है, काफ़ी बार बताया है। छः नंबर क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, नीले कॉलर श्रमिक किसे कहते हैं? कि इनके बारे में बताया गया है नीले। आपने लाल श्रमिक के बारे में सुना होगा, यहाँ पर नीले पूछे गए हैं। तो देखिए इसका आंसर देखिए, देखिए विनिर्माण के कार्य में संलग्न लोगों को नीले कॉलर श्रमिक कहा जाता है। विनिर्माण क्षेत्र में, विनिर्माण क्षेत्र में कार्यरत, यहाँ पर देखिए कार्यरत श्रमिक उत्पादन कार्यों में संलग्न होते हैं। वस्त्र निर्माण उद्योग में शामिल श्रमिकों को नीले कॉलर क्या है श्रमिक कहा जाता है। किसके सर मतलब किसमें सम्मिलित होने के, यहाँ पर देखिए किसके सम्मिलित होने पर शामिल श्रमिकों को नीले कॉलर श्रमिक कहा जाता है, यानी कार्यरत श्रमिक उत्पादन कार्यों में संलग्न होते हैं ये सारी। तो नीले कॉलर श्रमिक किसे कहा जाता है, कहते हैं या किसे कहा जाता है, बोर्ड एग्जाम में इस तरह से भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो इसका आंसर इसी तरीके से आपको लिखना है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर सात नंबर, देखिए सात नंबर क्वेश्चन है, गहन निर्वाह कृषि के दो प्रमुख प्रकार कौन से हैं, इनके बारे में बताना है। दो प्रमुख प्रकार कौन से हैं ये बताइए। देखिए आंसर देखिए, गहन निर्वाह कृषि के दो प्रमुख प्रकार निम्नलिखित हैं। सबसे पहला है चावल प्रधान गहन निर्वाह कृषि, इस क्षेत्र में चावल का उत्पादन मुख्य रूप से किया जाता है। दूसरा है चावल रहित गहन निर्वाह कृषि, इसमें चावल का उत्पादन गौण माना जाता है। क्या? गौण माना जाता है। इस कृषि का आकार विस्तृत होता है। तो जो क्वेश्चन पूछा गया सातवां नंबर कि गहन निर-, निर्वाह कृषि के दो प्रमुख प्रकार बताइए, वो सबसे पहला प्रकार, दो प्रकार पूछा गया था, दोनों के बारे में हमने बता दिया, देख सकते हैं आप। आठवां क्वेश्चन देखिए, ये देखिए, विश्व में रबड़ उत्पादक के किन्हीं दो देशों का नाम लिखिए। तो हमें रबड़ उत्पादक के दो देशों का नाम लिखना है। तो देखिए, विश्व में प्रमुख दो रबड़ उत्पादक देश थाईलैंड एवं इंडोनेशिया है। विश्व में रबड़ का सर्वाधिक उत्पादन उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में किया जाता है, तो थाईलैंड और इंडोनेशिया इसका राइट आंसर हो जाएगा। दो नंबर आपको मिल जाएंगे, एक एक दो दो नंबर का प्रश्न है। नौ नंबर क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर पूछा क्या गया है, ये देखिए, लाल कॉलर श्रमिक किसे कहते हैं। अभी हमारा नीले वाला पूछा गया था, तो नीले वाला का भी हमने आंसर दे दिया है। यहाँ पर लाल पूछा गया तो इसके बारे में भी इसका आंसर हम देख लेते हैं कि क्या होगा इसका आंसर पूर्ण रूप से। देखिए उत्तर देखिए, प्राथमिक क्रियाओं में संलग्न श्रमिकों को लाल कॉलर श्रमिक कहते हैं। ये श्रमिक मुख्यतः क्या है, आखेट, मत्स्य, भोजन संग्रहण, पशुचारण, कृषि, खनन, वनों से लकड़ी काटने का काम करते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं इनके बारे में क्या बताया गया, आराम से वीडियो को रोक कर देख लीजिए, समझ लेंगे तो आप अपने शब्दों में भी इसका आंसर दे लेंगे, जैसा कि आपको पता ही होगा। दस नंबर क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर मानव विकास के कौन-कौन से उपागम हैं। तो देखिए, मानव विकास के प्रमुख उपागम आय उपागम, उसके बाद में देखिए कल्याण उपागम, कल्याण उपागम, आधारभूत आवश्यकता उपागम और क्षमता उपागम, ये चार प्रकार के इनके उपागम हैं। बोर्ड एग्जाम में पूछा जाए मानव विकास के स्तंभ के बारे में बताइए तो वो चार स्तंभ हो जाएंगे, समता, सतत पोषणीयता, उत्पादकता और सशक्तिकरण। पेपर में पूछा जाएगा तो याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए ग्यारह नंबर यहाँ पर, ये देखिए, प्रवास को प्रभावित करने वाले दो कारक कौन से हैं। तो जो भैया प्रवास को प्रभावित करते हैं वो दो कारक, सबसे पहला है अपकर्ष कारक, दूसरा हो जाएगा प्रतिकर्ष कारक। ये दो कारक क्या है, प्रवास को प्रभावित करते हैं और उनका नाम देख सकते हैं आराम से। ग्यारह नंबर का सही और बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। बारह नंबर क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, ये देखिए, जनसंख्या घनत्व के प्रमुख प्रकारों का उल्लेख कीजिए। तो यहाँ पर देखिए जनसंख्या के तीन प्रमुख प्रकार हैं, सबसे पहला संघनन, दूसरा माध्यम, तीसरा विरल। ये बारह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर है, देख सकते हैं हमने पूरे का आंसर दे दिया है जो बारह नंबर क्वेश्चन पूछा गया था। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर तेरह नंबर, क्या पूछा गया है, भूगोलवेत्ता ग्रिफिथ टेलर की नई संकल्पना क्या थी, ये बताइए। जो भूगोलवेत्ता है इनकी नई संकल्पना के बारे में बताना। तो देखिए भूगोलवेत्ता ग्रिफिथ टेलर ने पर्यावरणीय निश्चयवाद और संभववाद के बीच मध्य, यहाँ पे देखिए मध्य मार्गी नव निश्चयवाद अथवा रुको और जाओ निश्चयवाद की संकल्पना को क्या प्रस्तुत किया था। बहुविकल्पीय में पूछा जाए तो इसका आंसर आप लोग लिख लीजिएगा, यही इसका आंसर होगा। अगला देखिए यहाँ पर चौदह नंबर क्या पूछा गया क्वेश्चन, आखिरी क्वेश्चन शायद हो सकता है। अति लघु उत्तरीय की मैं बात करूँ तो मानव भूगोल की दो शाखाएं का नाम लिखिए। तो मानव भूगोल की दो शाखाएं कौन कौन सी हैं? सबसे पहला है आर्थिक भूगोल, दूसरा हो जाएगा आपका सामाजिक भूगोल। ये मानव भूगोल की दो शाखाओं के नाम है जो कि हमने यहाँ पर बता दिया है। तो चौदह हमने इसमें महत्वपूर्ण अति लघु उत्तरीय प्रश्न को बताया है। उस तरह से देखा जाए तो महातांडव क्लास भी हमने बना दिया आप लोगों के लिए, और इंपॉर्टेंट टॉपिक वाला वीडियो नहीं देखा है तो जाकर देख लीजिएगा। जिन्होंने जिन्होंने भी अपनी अभी तक कुछ भी तैयारी नहीं की है Geography में, उनको समझ नहीं आ रहा कि किस तरह से तैयारी की बचे हुए दिनों में, तो जाकर आप हमारा टॉपिक वाला वीडियो देख लीजिएगा। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है और वो सारे प्रश्नों को तैयार कर लेंगे तो मैं गारंटी लेता हूँ काफ़ी अच्छे आपके मार्क्स आएंगे Geography में। अब बात कर लेते हैं महत्वपूर्ण लघु उत्तरीय प्रश्न के बारे में जो कि आपके पेपर में पूछा जाएगा Geography में। यहाँ पर देखिए सबसे पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, देखिए मानव भूगोल के अध्ययन में, जो मानव भूगोल के अध्ययन में यहाँ पर देखिए मानव भूगोल के अध्ययन में रेटजेल तथा सेम्पल ने किस विचारधारा का अनुसार किया, किस विचारधारा का अनुसार क्या किया था, इस विचारधारा की दो विशेषताएं बताइए। तो उत्तर के साथ में हम बताएंगे आपको। देखिए विश्व के प्रमुख भूगोलवेत्ता रेटजेल तथा सेम्पल ने यहाँ पर देखिए नियतिवाद विचारधारा का अनुसरण किया था। नियतिवाद विचारधारा की विशेषताएं क्या है, निम्नलिखित है। सबसे पहला है इस विचारधारा के अनुसार भौतिक पर्यावरण को क्या है व्यापक महत्व दिया गया। उसके बाद में देखिए दूसरा विचारधारा, इसके अनुसार भौतिक पर्यावरण से ही सभी मानवीय क्रियाएं नियंत्रित और क्या है संपादित होती हैं। सैंपल का मानना था कि मनुष्य प्रकृति का गुलाम होता है, मानव प्रकृति के अनुकूल अपनी गतिविधियां संचालित करता है, वो प्रकृति के विरुद्ध कोई भी कार्य नहीं कर सकता। तो जो क्वेश्चन हमारा पूछा गया था एक नंबर कि इनमें यानी जो मानव भूगोल के अध्ययन में रेटिजल और सैंपल की विचारधारा है, विचारधारा की दो विशेषताएं हमने बता दिया है। चार नंबर का प्रश्न होता है, पचास शब्दों में इसका आंसर देना होता है, ज़्यादा आपको मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। तो जो पहला क्वेश्चन था इसका भी आंसर दे दिया, आराम से देख सकते हैं क्या होता है इसका आंसर। बोर्ड एग्जाम में जब क्वेश्चन पूछा जाए ना तो इसका आंसर आप लोग इसी तरीके से दे दीजिएगा। उसके बाद में देखिए दो नंबर क्वेश्चन जो कि लघु का है। देखिए मानव विकास के संदर्भ में डॉक्टर महबूब उल हक का योगदान क्या है। किसके संदर्भ में बात की जाए, जो चैप्टर थ्री है आपका मानव विकास, उसी से लिया गया प्रश्न है। देखिए उत्तर देखिए, मानव विकास की अवधारणा का प्रतिपादन डॉक्टर महबूब उल हक, जो कि एक पाकिस्तानी अर्थशास्त्री है, एक प्रकार से क्या है, पाकिस्तानी भूगोलवेत्ता है, अर्थशास्त्री भी इनको कह सकते हैं। देखिए, मानव भूगोल, मानव विकास की अवधारणा का प्रतिपादन डॉक्टर महबूब उल हक के द्वारा किया गया है। डॉक्टर उल हक ने मानव विकास का वर्णन ऐसे विकास के रूप में किया है जो लोगों के विकल्पों में वृद्ध क्या है, लोगों के विकल्पों में क्या है, वृद्धि करता है और उनके जीवन में सुधार करता है। इस अवधारणा में सभी प्रकार के विकास का केंद्र बिंदु मानव है। इन्होंने बताया है कि यहाँ पर देखिए, विकल्प परिवर्तनशील होते हैं। विकास का मूल उद्देश्य मनुष्य के सार्थक जीवन से होना चाहिए, तभी मानव का विकास क्या है, संभव हो सकेगा। तो जो क्वेश्चन पूछा गया था कि डॉक्टर महबूब उल हक का योगदान क्या है, इनके योगदान के बारे में हमें बताना था और इनके योगदान के बारे में हमने बता दिया, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं आराम से वीडियो में किस तरह से इनके योगदान है। उसके बाद में देखिए तीसरा क्वेश्चन जो कि लघु का है, भूगोल का है। देखिए, निर्वाह कृषि क्या है, आदिकालीन निर्वाह कृषि की किन्हीं चार विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। किन्हीं चार विशेषताओं के बारे में बताना है। तो सबसे पहले हमें जो आदिकालीन निर्वाह कृषि है, निर्वाह कृषि के बारे में हमें परिभाषा देना है। तो यहाँ पर देखिए निर्वाह कृषि की परिभाषा क्या होगी, ये देखिए, निर्वाह कृषि स्थानीय लोगों की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए की जाती है। इसमें कृषि उत्पादों का उपयोग क्या है, यहाँ पर देखिए उपयोग स्थानीय स्तर पर होता है। आदिकालीन निर्वाह कृषि की चार विशेषताएं इस प्रकार से हैं, कुछ इस प्रकार से बताई गई हैं भैया चार विशेषताएं। देखिए सबसे पहला है, ये कृषि मुख्य रूप से आदिकालीन लोगों के द्वारा क्या है, उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में की जाती है। दूसरा है, कृषि की इस पद्धति के अंतर्गत वन को काटकर व जलाकर खेती की जाती है। उसके बाद में देखिए तीसरा है, ये कृषि जिन क्षेत्रों में की जाती है वहाँ की मिट्टी की उर्वरता उर्वरता कुछ साल बाद समाप्त हो जाती है। उसके बाद दूसरे क्षेत्रों को साफ कर खेती के लिए क्या तैयार किया जाता है। उसके बाद में देखिए चार नंबर यहाँ पर, ये कृषि विश्व के विभिन्न भागों में अलग-अलग नामों से क्या की जाती है। इस कृषि के मुख्य रूप से स्थानांतरण कृषि के नाम से भी जाना जाता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमने तीन महत्वपूर्ण लघु उत्तरीय प्रश्न बताए हैं और चौदह हमने अति लघु उत्तरीय प्रश्न और पच्चीस हमने ऑब्जेक्टिव यानी बहुविकल्पीय प्रश्न बताए हैं, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके पेपर के दृष्टि से देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तैयार कर लीजिए। और आपका पाँच मार्च का Geography का पेपर है तो उसमें पूछे जा सकते।